नमस्कार, स्वागत है आपका IndiaTV देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। Kahani Kursi Ki में आज हम बात करेंगे भारतीय जनता पार्टी की तैयारियों की। indi alliance आखिर क्यों इतना बिखरा हुआ है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। वहीं बंगाल में ईडी पर सियासी हंगामा क्यों है बरपा, इस पर भी चर्चा करेंगे। लेकिन पहले बात कर लेते हैं बीजेपी की। बीजेपी इस बार 51% वोट शेयर हासिल करने के टारगेट पर काम कर रही है। 51% वोट शेयर का सीधा मतलब होता है 400 प्लस सीटों का टारगेट। ऐसे में मजबूत से लेकर कमजोर सीटों तक पर बीजेपी पूरी ताकत झोंक रही है। बीजेपी ने अपने टारगेट को अचीव करने के लिए नई स्ट्रैटेजी तैयार की है। जिस तरह से विधानसभा चुनावों में बीजेपी ने बड़े चेहरों और सांसदों को मैदान में उतारा और उसका भरपूर फायदा नतीजों के तौर पर मिला, उसी फॉर्मूले को लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी आजमा सकती है। दांव लगाने की तैयारी राज्यसभा सांसदों पर है। बीजेपी में अमूमन किसी भी सांसद का राज्यसभा में तीसरा टर्म बमुश्किल ही होता है। ऐसे में जिन चेहरों ने राज्यसभा में दो टर्म पूरे कर लिए हैं, उन्हें बीजेपी लोकसभा चुनाव लड़ा सकती है। 2019 में रविशंकर प्रसाद को पटना साहिब सीट से चुनाव लड़ाने को इसकी बानगी माना जा सकता है। ऐसे में इस बार कई बड़े चेहरे लोकसभा चुनाव लड़ते दिख सकते हैं। बीजेपी के पास ऐसे चेहरों को उम्मीदवारी लिस्ट में एडजस्ट करने में भी ज्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि कई राज्यों में जहां पहले गठबंधन की वजह से बीजेपी आधी सीटों पर लड़ती थी, अब वहां बीजेपी अकेले लड़ेगी तो कई सीटें नए उम्मीदवारों के लिए खाली मिलेंगी। जैसे बिहार में जेडीयू, महाराष्ट्र में शिवसेना, पंजाब में अकाली दल के साथ बीजेपी सीट शेयर कर रही थी। इस बार परिस्थितियां अलग हैं और यहां जो सीटें गठबंधन में बीजेपी छोड़ती थी, वहां अब अपने बड़े चेहरों को उतार सकती है। तो बीजेपी का प्लान पूरी तरीके से तैयार है 2024 में बड़ी जीत हासिल करने के लिए। इसी पर करेंगे चर्चा। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं स्टूडियो में, Rahul Mahajan senior journalist, Sameer Chaugaonkar senior journalist, Sangeet Ragi राजनीतिक विश्लेषक और देवेंद्र पाराशर हमारे पॉलिटिकल एडिटर हमारे साथ हैं। आप सभी का बहुत स्वागत है। देवेंद्र, मैं आपसे ही पहले समझना चाहूंगी बीजेपी की स्ट्रैटेजी क्या है। एक तरफ मजबूत सीटों को और मजबूत करना और जो कमजोर सीटें हैं वहां कैसे वर्क कर रही है बीजेपी।
और सबसे पहले राज्यसभा वाले फॉर्मूले की बात जो आपने कही, अगर उस हिसाब से आपके सवाल के जवाब को समझें तो आमतौर पे बीजेपी में एक तरह से ये अघोषित सा नियम रहता है कि दो बार किसी को राज्यसभा टर्म दे दिया जाए तो उसके बाद तीसरा टर्म देने से बचा जाता है। उसमें कुछ एक्सेप्शन भी हैं, लेकिन उसमें कोशिश ये रहती है कि दो बार के बाद तीसरा टर्म ना दिया जाए। पिछले महीने अगस्त महीने में, पिछले साल अगस्त में प्रधानमंत्री narendra modi ने बीजेपी की एक बैठक में कहा था कि राज्यसभा के जो सांसद हैं वो लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी करें और अगर लोकसभा की परिस्थिति नहीं बनती है तो विधानसभा की तैयारी करें, लेकिन उन्हें चुनावी अखाड़े में उतरना चाहिए। इस प्रधानमंत्री के इस मैसेज के बाद आप समझ सकती हैं कि बीजेपी में राज्यसभा के जितने सांसद थे आ, उनको क्या मैसेज मिल गया था और किस प्रकार से उन्हें अपनी तैयारी अब शुरू करनी थी। उसके बाद पार्टी की तरफ से ये बताया गया, जो हमारे सोर्सेज ये बताते हैं कि वो तीन तीन सीट पहले फोकस करें अपने हिसाब से, कोशिश ये करें कि अपने मूल राज्य में उन सीटों का वो चयन करें और उन तीन सीटों पर फोकस करने के बाद पार्टी को अपनी राय बताएं और फिर पार्टी उस हिसाब से अपना फैसला करेगी कि उनमें से कौन सी सीट पे उन्हें चुनाव लड़ाया जा सकता है। और इसका बड़ा फायदा उन सारे राज्यों में मिल, मिलना मिल सकता है जहां पार्टी की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। जैसे उड़ीसा की बात कर लें, बंगाल की बात कर लें, तमिलनाडु की बात कर लें, वहाँ से पार्टी के पास केंद्र में बड़े चेहरे हैं, लेकिन चुनाव की जो ज़मीन है वो उतनी मजबूत नहीं है। अब अगर धर्मेंद्र प्रधान जाके उड़ीसा से चुनाव लड़ते हैं तो आप समझ सकती हैं कि वो एक मजबूत चेहरा बन चुके हैं ऑलरेडी केंद्र में, और ऐसे में उनके जीतने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। और दूसरी तरफ अगर तमिलनाडु की बात कर लें तो अगर निर्मला सीतारमन वहाँ से जाकर चुनाव लड़ती हैं तो आप समझ सकते हैं कम से कम एक माहौल तो बना ही देंगी कि देश के वित्त मंत्री हैं वो यहाँ पर चुनाव लड़नी है। तो पार्टी की एक कोशिश है कि उन जगहों पर जहाँ पर आपको कमजोरी है वहाँ पे मजबूत कैंडिडेट को, बड़े चेहरे जो कि आपके पास ऑलरेडी राज्यसभा के मार्फत हैं, उन्हें चुनावी अखाड़े में उतारा जाए। और ये सिर्फ उन राज्यों में ही नहीं है जहां पार्टी की स्थिति कमजोर है, बल्कि उन राज्यों में भी जहां पर आप मजबूत हैं, और भले ही अगर सीट को लेकर कुछ अगर विकल्प देखना हो तो वो देखा जाएगा, लेकिन सबको चुनाव में उतारा जाएगा।
अच्छा, इसी कड़ी में देवेंद्र अगर देखा जाए तो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा अगर हिमाचल के दौरे पर हैं और वो घूम रहे हैं, सीटों पर जा रहे हैं, तो इसे समझा जाए कि वो भी तैयारी कर रहे हैं और उन्हें भी किसी न किसी सीट से चुनावी मैदान में उतारा जा सकता है।
अब बिल्कुल प्राची, क्योंकि बीजेपी में कोशिश ये रहती है कि अगर इस तरह का कोई नियम बने तो शीर्ष स्तर से ही वो संदेश दिया जाए, क्योंकि जेपी नड्डा का कार्यकाल राज्यसभा का दूसरा टर्म खत्म हो रहा है और ऐसे में अगर प्रधानमंत्री narendra modi ने संदेश दे दिया है तो आप समझ सकती हैं कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर भी उन्होंने अपनी जिम्मेदारी समझी होगी। हालांकि उनके सामने कुछ और भी चुनौतियां हैं, जैसे एक बड़ी चुनौती तो ये रहेगी ना कि आप क्योंकि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं तो पूरे देश में आपको कैंपेन संभालना होगा, वहाँ पर आप हिमाचल प्रदेश के किसी एक सीट पे क्या आप फोकस करने के लिए उतना टाइम दे पाते हैं। हिमाचल प्रदेश में उनके विकल्पों की बात करें तो एक ही सीट का विकल्प है उनके पास, मंडी सीट का, अन्यथा वो जो उनका मूल ज़िला है वो हमीरपुर सीट और अनुराग ठाकुर ऑलरेडी वहाँ से सांसद हैं। तो उस परिस्थिति में क्या जेपी नड्डा ये कदम उठाते हैं? लेकिन जिस प्रकार से हिमाचल के लगातार उनके दौरे हो रहे हैं, कल भी वहाँ थे वो, तो उससे ये समझा जा रहा है कि पार्टी के शीर्ष स्तर से ही ये संदेश दिया जा सकता है और पहली बार बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। तीन बार वो विधायक रहे हैं, लेकिन राज्यसभा का टर्म दो बार हो गया है और अगर कोई बहुत विशेष परिस्थिति नहीं बनी और कोई विशेष बचाव नहीं किया गया तो लगभग तय माना जा रहा है कि जेपी नड्डा भी हिमाचल प्रदेश के मंडी सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं।
और देखिए, सिर्फ आसान सीटें नहीं दी जा रही हैं, जब सिर्फ सेफ सीटों पर ही चर्चा नहीं की जा रही है, जो बड़े चेहरे हैं उन्हें मुश्किल सीटों पर भी उतारा जा सकता है। राहुल जी, हमने इन तीन विधानसभा चुनावों में देखा बीजेपी के इस प्रयोग की चर्चा इतनी हुई कि कांग्रेस कितनी अटैकिंग है, कांग्रेस के क्या मुद्दे हैं, उसकी चर्चा बहुत पीछे रह गई और इसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को हुआ। तो क्या ये तय माना जाए कि यही एक्सपेरिमेंट लोकसभा चुनाव में भी होगा और बड़े चेहरों को टफ सीट की भी जिम्मेदारी दी जाएगी?
बिल्कुल ऐसा होगा। और देखिए, पिछले जो लोकसभा चुनाव हुए थे उसमें लगभग 436 सीटें ऐसी थी जिस पर बीजेपी ने चुनाव लड़ा था। उसमें से जो बाकी पूरी अगर हम फाइव फोर्टी थ्री सीट्स मान लें तो 160 सीटें जो थी ऐसी जिस पे हार गई थी बीजेपी, इक्यावन सीटें ऐसी थी जिस पे बीजेपी के कैंडिडेट्स का की जमानत जब्त हो गई थी। 56 ऐसी सीट्स थी जिस पे बीजेपी लड़ी नहीं थी क्योंकि सहयोगी दल लड़ रहे थे ज़्यादातर। तो अगर हम इस समीकरण को भी देखें तो बीजेपी के लिए ये ज़रूरी है कि वो अपने जो शीर्ष नेता हैं या बड़े नेता हैं उनको चुनाव मैदान में उतारे। और ये इसलिए भी ज़रूरी है, ये आपको ना जो जो दक्षिणी राज्य हैं उसमें ज़्यादा भी देखने को मिलेगा। वहाँ पे जैसे देवेंद्र बताए निर्मला सीतारमन की बात है, वहाँ पे राजीव चंद्रशेखर की बात है, वहाँ पर जैसे हम बात करें कि हमारे जो रेल मंत्री हैं उनको लड़ाने की बात है, बाकी सब और ये भी कोशिश बीजेपी की दक्षिण राज्यों में तो खासतौर से ये भी कोशिश होगी जो बड़े नेता हैं जैसे कनिमोई हैं, जैसे चिदम्बरम के बेटे हैं, जैसे और जो बड़े बड़े नेता हैं उनके खिलाफ भी वो स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स देने की बात है। यहाँ तक कि rahul gandhi की जो केरला की सीट है वहाँ पर भी एक स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट देने की बात बीजेपी के भीतर है। बीजेपी में ये भी डिस्कशन एक हुआ कि किस वहाँ पे थॉट है कि तीस फीसदी जो सांसद हैं उनकी सीटें बदली जाएं। ये भी बात हो रही है कि जो तीन दफ़ा सांसद बन चुके हैं उन पे कंसिडरेशन हो, ये सब पे नहीं होगा, लेकिन ये बात बात हो रही है कि तीस तीन बार जो सांसद बन चुके हैं उनकी सीटों को रिव्यू किया जाए। तो ये सारी बातें बीजेपी के भीतर है। ऐसे में उनको लगता है, जैसे आपने कहा कि एक एक्सपेरिमेंट वो करके देख चुके हैं कि जैसे उन्होंने तीन राज्यों में या चार राज्यों में बोले उन्होंने सांसदों को जो अपने चुनाव लड़ाया था, तो इसी तरह से वो कोशिश होगी कि वो सांसदों जो लोग राज्यसभा में आए हैं वो एक बार प्रूव करके अपनी वर दिखाएं, वो चुनाव लड़ें और वो सीटों पे चुनाव, उन सीटों पे चुनाव लड़ें जो कि मुश्किल सीटें हैं, ताकि उन सीटों पर प्रभाव बन सके और उनमें से बहुत सारी सीटें जीती जा सके।
हम्म। अब समीर जी, बहुत इंटरनल सर्वे की चर्चा बीजेपी की की जाती है, बीजेपी की स्ट्रैटेजी की की जाती है और बीजेपी की स्ट्रैटेजी कुछ एक्सपेरिमेंट्स को उसका छोड़ दिया जाए, बाकी एक्सपेरिमेंट्स उसे फायदा पहुंचाते हुए नजर आते हैं। ये जो इंटरनल सर्वे होते हैं, क्या लोकसभा चुनावों के लिहाज से अपने मंत्रियों को ध्यान में रखते हुए, उनके चेहरों को ध्यान में रखते हुए और एक एक सीट को लेकर बीजेपी कर रही है?
बिल्कुल, भारतीय जनता पार्टी की पूरी कोशिश होगी इस बार कि जो 400 सीटों का टारगेट उन्होंने सेट किया वो किसी भी तरह वहां तक पहुंचने की कोशिश करे और फिफ्टी परसेंट परसेंट का जो वोट बैंक उन्होंने तय किया कि मत मिलना चाहिए उसकी कोशिश कर रही है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी राज्यसभा के अपने नेताओं को चुनाव हमेशा लड़ाने की कोशिश करती रही है। सुषमा स्वराज को विदिशा से लोकसभा चुनाव उन्होंने लड़वाया था, उसके बाद अरुण जेटली चुनाव लड़े अमृतसर से, भले फिर वो चुनाव हार गए। इसके अलावा स्मृति ईरानी को आप देख सकते हैं कि स्मृति ईरानी राज्यसभा में थी लेकिन फिर उसको अमेठी से चुनाव लड़वाया गया। इसके पहले भी वो कपिल सिब्बल के खिलाफ चुनाव लड़ी थी तो वो हार गई थी। तो मुझे लगा भारतीय जनता पार्टी की कोशिश है कि बड़े नेताओं को और जो लोकप्रिय हैं या जो सीट निकालने की क्षमता रखते हैं उन्हें लोकसभा से जाना चाहिए, जिससे राज्यसभा में किसी और को एडजस्ट किया जा सके। तो मुझे लग रहा है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो अभी केंद्र में मंत्री उन्हें ग्वालियर से या चुनाव लड़ सकते हैं, वो किसी अन्य सीट से चुनाव लड़ सकते हैं।
इसके अलावा कई अन्य ऐसे नेता, सुशील मोदी है जो बिहार में राज्यसभा से आते हैं, मुझे लगता है इस बार सुशील मोदी को भी बिहार से पार्टी चुनाव लोकसभा का लड़वा सकती है। तो पार्टी की कोशिश है कि जो बड़े नेता बन चुके हैं या जो अपने राज्य में फेमस है, उन्हें अब प्रधानमंत्री मोदी की जब इतनी लोकप्रियता और भारतीय जनता पार्टी का संगठन इतना मजबूत है, तो ऐसे में उन नेताओं को लोकसभा चुनाव लड़ना चाहिए और राज्यसभा में फिर बाकी अन्य नेताओं को भेजा जा सकता है। मुझे लग रहा है महाराष्ट्र में भी ऐसे बड़े निर्णय इस बार लिए जा सकते हैं, जैसे भगवत कराड़ जो मोदी सरकार में मंत्री है, उन्हें राज्यसभा में भेजा था, वो लोकसभा चुनाव इस लड़ सकते हैं। इसके अलावा प्रफुल्ल, इसके अलावा मुझे ऐसा लग रहा है कि पीयूष गोयल को भी महाराष्ट्र कहीं चुनाव में लड़वाया जा सकता है। तो पार्टी पूरी कोशिश कर रही है और सभी ने, मुझे लगता है मैसेज भी दिया गया है नेताओं को कि आपको लोकसभा की तैयारी शुरू करना चाहिए। तो पार्टी की कोशिश है कि ज़्यादा लोगों को लोकसभा लड़वाया जाए, जिससे ऐसी सीटें भी शामिल हो जहां भारतीय जनता पार्टी के पास कोई बड़ा उम्मीदवार नहीं है और जो डिफिकल्ट सीट हो, तो वहाँ केंद्रीय मंत्री उनकी लोकप्रियता के कारण, उनके काम के कारण और भारतीय जनता पार्टी के संगठन के कारण वह चुनाव जीतने की ताकत रखते हैं, तो उन्हें जरूर चुनाव में जाना चाहिए। और मुझे लग रहा है कि जिस हिसाब से विधानसभा चुनाव में सांसदों को विधानसभा लड़वाया है, वैसे ही भारतीय जनता पार्टी इस बार 2019 में बड़ा एक्सपेरिमेंट करेगी कि अपने बड़े मंत्रियों को जो राज्यसभा से आते हैं उन्हें लोकसभा में भेजेगी <clears throat> और ये सुनिश्चित करेगी वो वहां से जीत कर आए। तो मुझे लगता है एक अच्छा एक्सपेरिमेंट होगा भारतीय जनता पार्टी की दृष्टि से, जिससे भारतीय जनता पार्टी के कई नेता लोकसभा से आए और राज्यसभा ऐसे लोगों के लिए खाली हो सके कि जो लोकसभा चुनाव नहीं लड़ सकते। तो मुझे लग रहा है इस बार भारतीय जनता पार्टी बड़े एक्सपेरिमेंट करने के मूड में है।
अगर राज्यसभा से बड़े चेहरों को लोकसभा में लाया जाएगा, लोकसभा का चुनाव लड़ाया जाएगा संगीत जी, तो इसका सीधा सीधा मतलब यह भी है कि जो मौजूदा सांसद हैं उनके भी बड़ी संख्या में टिकट कर सकते, कट सकते हैं और ये मैसेज पार्टी की तरफ से कन्वे किया जाना शुरू हो गया होगा।
देखिए, मुझे लगता है कि बहुत पहले से इसकी शुरुआत हो चुकी है भारतीय जनता पार्टी में और बहुत लोग इस मामले से एक ढंग से उनमें एक भय भी व्याप्त है, क्योंकि अभी ये मीडिया में कुछ दिन पहले ही ये बात चली थी कि 30 प्रतिशत सांसदों का जो अभी जो वर्तमान सांसद हैं उनके टिकट कट सकते हैं। मैं थोड़ा सा अभी के विमर्श से थोड़ा हट करके बात करना चाहूँगा। मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण चुनाव है और इस महत्वपूर्ण चुनाव में प्रयोग की गुंजाइश जो है उसी उसी हद तक रहेगी जिसकी जिससे कि आपकी विनेबिलिटी हो रही है या नहीं हो रही है। ये यही सबसे इम्पोर्टेंट मुद्दा रहेगा। आप राज्यसभा में सांसद हैं, तीन बार हैं, तो ये कोई आवश्यक नहीं हो कि आप जाकर के वहाँ पर चुनाव जीत ही जाएं। यदि निर्मला सीतारमन हैं तो कोई आवश्यक नहीं, या कोई भी मंत्री हो तो कोई आवश्यक नहीं। ऐसे कई मंत्रियों की फेहरिस्त गिनी जा सकती है जो मंत्री तो थे। अरुण जेटली का उदाहरण देख लीजिए, उनको लगता था कि अमृतसर का सीट जो है वो बहुत सेफ सीट है और वहाँ वो चुनाव हार गए। ऐसे तमाम मंत्रियों को देखा जा सकता है, पहले भी देखा गया है जो राज्यसभा के मंत्री रहे हैं और जब वो लोकसभा में गए, लोकसभा के चुनाव लड़े तो वो हार गए। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी को ये देखना ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा कि किस सीट पर किसको।
देने से उस वहाँ पर जीत सुनिश्चित की जा सकती है। मुझे ऐसा लगता है कि राज्यसभा सीट, राज्यसभा के वर्तमान सांसदों से ज़्यादा narendra modi और अमित शाह जी की फोकस इस बात पर होगी कि युवा चेहरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में कैसे आते हैं, जो ग्रास रूट लेवल पर काम कर रहे हैं, और वहाँ पर क्योंकि ग्रास रूट से ही उनका मैपिंग शुरू हो जाता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर कौन कौन पॉपुलर है, डिस्ट्रिक्ट से किसका नाम आता है, ब्लॉक से किसका नाम आता है, कई कई जगहों से उनकी फिल्टरिंग होती है।
जी।
फिर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की राय क्या होती है, फिर जो है संगठन मंत्री की राय क्या होती है, ये सारी चीज़ें जो है
जिस बात की चर्चा आप संगीत जी कर रहे हैं वो चर्चा पार्टी के अंदर हो रही होगी और उस पार्टी उस पर स्ट्रैटेजी बनाना शुरू कर कर चुकी होगी। ये कितना टफ मैनेजमेंट देवेंद्र रहता है पार्टी के लिहाज से कि आपको अपने बड़े चेहरों को भी एडजस्ट करना है, जो अभी सांसद हैं आपको उनकी अगर टिकट उनका काटना भी है तो उनको भी मैसेज कन्वे करना है, जमीन पर सब कुछ ठीक रहे, पार्टी एक साथ रहे और 2024 में मुकाबला करे, अच्छी सीटें लेकर आए, ये मैनेजमेंट कैसे होता है?
बिल्कुल।
और प्राची, इसमें एक चीज़ ये समझना होगा कि जैसे ऐसा नहीं है कि इन चेहरों को सिर्फ इस लिहाज से ही भेजा जाएगा कि आप उन सीट को जिता सकते हैं, इन चेहरों के ऊपर ये जिम्मेदारी भी रहेगी कि पार्टी ने आपके ऊपर इतना इन्वेस्ट किया है तो अपने आप को प्रूफ कीजिए और उस जगह को खाली कीजिए ताकि दूसरे किसी को वहाँ पर दिया जा सके। जैसे बार-बार किसी एक व्यक्ति का ही राज्यसभा का टर्म मिलना, प्रधानमंत्री narendra modi की जो बीजेपी, उनके दौर की जो बीजेपी है उसमें ऐसे किसी भी कोटा सिस्टम के खिलाफ एक तरह से उनका निर्देश रहता है कि इस तरह की व्यवस्था जो पहले से लगातार चली आ रही है, कोटरी सा एक बना हुआ है, उसको तोड़ना, तोड़ा जाना चाहिए और नए नए लोगों को अवसर देना चाहिए। जैसे अगर राज्यसभा का टर्म आपको दिया गया, केंद्र में मंत्री बनाया गया, तब आपके ऊपर जिम्मेदारी है कि अब पार्टी को आप अगला कदम दें किसी लोकसभा सीट पे चुनाव में जीत के, और राज्यसभा की जो जगह आप खाली करेंगे वहां पार्टी किसी और व्यक्ति को भेजेगी। हो सकता है संगठन में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो संगठन के लिए उन्होंने बहुत दिया रहता है, लेकिन चुनावी राजनीति में वो उतने अच्छे नहीं हो सकते या उतने सक्षम नहीं हो सकते, तो वैसे लोगों को या फिर कम्युनिटी के हिसाब से वंचित समझाए कोई व्यक्ति है तो उन लोगों को राज्यसभा में भेजा जाए और उस लिहाज से भी वो जगह खाली चाहिए। जैसे निर्मला सीतारमन की आप बात करें तो हालांकि उनके केस में ऑलरेडी 2028 तक राज्यसभा का उनका टर्म है, लेकिन उनके ऊपर पार्टी ये जिम्मेदारी देगी कि पार्टी ने आपको इतना बड़ा चेहरा बनाया तो तमिलनाडु में आप पार्टी के लिए माहौल बनाइए। धर्मेंद्र प्रधान की बात कर लें तो धर्मेंद्र प्रधान का तो खैर टर्म भी खत्म हो रहा है, उनके ऊपर जिम्मेदारी रहेगी कि उड़ीसा में आप और बेहतर माहौल करें। भूपेंद्र यादव की अगर बात करें तो भूपेंद्र यादव को हाल के वर्षों में पार्टी ने बहुत बड़ा बनाया है, अब उनके ऊपर भी ये जिम्मेदारी है और उस लिहाज से उन्होंने तीन सीटों का प्राची जो चयन भी किया, जो उसमें जो उन्होंने सर्वे कराया था उसमें एक राजस्थान की अलवर और दो सीटें थी हरियाणा की, जिनमें से एक गुरुग्राम और दूसरा भिवानी और महेंद्रगढ़। ये तीनों ही सीटें एक तरह से यादव कम्युनिटी के लिहाज से बहुत अच्छी सीट मानी जाती हैं, वहाँ पे उसका चयन किया गया।
हरदीप पुरी के ऊपर, हरदीप पुरी ये सोच रहे हैं कि पंजाब के बजाय इस बार दिल्ली की सीट अगर उनको मिल जाती तो ज़्यादा बेहतर रहता, लेकिन पंजाब या दिल्ली से उन्हें लड़ना पड़ेगा। हालांकि पिछला चुनाव भी वो लड़े थे, हार गए थे। पीयूष गोयल की बात करें तो मुंबई के अलावा उनका दूसरा विकल्प, और जो कि उनकी नज़र में पहला विकल्प है, मुंबई के बजाय वो चाह रहे हैं कि गाजियाबाद से उनको लोकसभा का से टिकट दिया जाए। तो ये सारी चीज़ें पार्टी के भीतर ऑलरेडी चल रही है और एक चीज़ तो तय है कि उसमें आपको कंप्लीट बुके दिखेगा, एक ही फॉर्मूला नहीं दिखेगा कि हाँ इस तरह की चीज़ की गई है इसलिए इसके हिसाब से कर लिया जाए। जैसे मध्य प्रदेश में आप कविता पाटीदार को चुनाव लड़ा रहे हैं तो समझ सकते हैं कि उसका दूसरा फायदा भी आपको मिलना है। गुजरात में आप पुरुषोत्तम रूपाला और मनसुख मांडविया को चुनाव लड़ा रहे हैं तो आपको उसका दूसरा फायदा भी मिलेगा क्योंकि ये पाटीदार समुदाय के बड़े चेहरे हैं। तो ये सारी कोशिश की जा रही है एक बुके बनाने की और उसी के तहत पार्टी जाएगी 2024 में।
अच्छा, तो क्या चॉइस चलती है देवेंद्र, जिस चॉइस का आप जिक्र कर रहे थे कि पीयूष गोयल अगर चाहेंगे कि वो गाजियाबाद से लड़े, महाराष्ट्र से चुनाव ना लड़े, तो ये चॉइस क्या पार्टी के अंदर चलती है?
और उस, उस रूप में जैसे कि प्राची पहले मैंने आपको बताया कि तीन तीन सीटों का चयन करने को इन लोगों को बोला गया था कि इन तीन सीट पे आप अपने आप को फोकस करके बताएं कि इन तीनों सीटों में से अगर पार्टी उनके नाम पर कहीं विचार करती है तो वो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे। कोशिश ये की जाएगी कि उनमें से अधिकांश को उस रूप में एडजस्ट कर दिया जाए, लेकिन समझ, समझा जा सकता है कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं रहेगा। और उसमें एक चॉइस आपको नहीं देना है कि मुझे इसी सीट पे चुनाव लड़ना है, उनमें से तीन तीन सीटों का विकल्प, जैसे निर्मला सीतारमन की बात कर लें तो साउथ चेन्नई और मदुराई दो पे वो ज़्यादा फोकस दे रही हैं कि इन दोनों सीटों में से अगर उनको चुनाव लड़ने का अवसर मिले और पार्टी कहे तो फिर वो ज़्यादा बेहतर स्थिति में रहेंगे। हालांकि एक चीज़ मैं आपको और बता दूं प्राची कि इनमें से किसी से भी अभी तक इंडिविजुअल लेवल पर मैसेज कम्युनिकेट नहीं किया गया है। वो जो मैसेज कम्युनिकेशन था वो प्रधानमंत्री के द्वारा क्योंकि कह दिया गया था, तो उसके बाद फिर पार्टी संगठन ने इनको बताया कि आप तीन तीन सीटों पर फोकस करें, फिर आगे पार्टी का जो फैसला होगा वो किया जाएगा। लेकिन लगभग तय माना जा रहा है कि ये सारे चेहरे आपको चुनाव में दिखेंगे ही दिखेंगे। बिहार की बात कर लें तो बिहार में जैसा कि समीर जी कह रहे थे कि सुशील मोदी, उनकी संभावना कम रहेगी। हालांकि उनके लिए एक सीट थी भागलपुर की, लेकिन उनकी संभावना कम रहेगी। हालांकि पिछला भी राज्यसभा का जो उनका टर्म था वो कंप्लीट टर्म नहीं था, तो वो उम्मीद कर रहे हैं कि शायद उनको एक बार फिर से राज्यसभा का टर्म मिल जाए।
जी। तो देखिए, एक तरफ बीजेपी पूरी प्लानिंग के साथ, पूरी स्ट्रैटेजी के साथ अपने मिशन को पाने के लिए, अपने मिशन को पूरा करने के लिए काम कर रही है, जमीन पर उतर चुकी है। फोकस किया जा रहा है उन जगहों पर जहां बीजेपी शून्य रहती है, तो फोकस उन जगहों पर भी किया जा रहा है जहां बीजेपी मजबूत रहती है, जहां बीजेपी का 100% स्ट्राइक रेट रहता है। लेकिन दूसरी तरफ कांग्रेस की क्या तैयारी है, indi alliance की क्या तैयारी है, क्या सीट शेयरिंग पर कोई बात बन पा रही है, क्या कांग्रेस कोई विकल्प ढूंढ पा रही है, क्या कांग्रेस कोई मुद्दा प्रोजेक्ट कर पा रही है मोदी के सामने? आगे इस पर करेंगे चर्चा। फिलहाल एक छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, आप देखते रहिए Kahani Kursi Ki.